नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश में तीसरे चरण के चुनाव से पहले बड़ी खबर अयोध्या के गोसाईगंज विधानसभा क्षेत्र से आ रही है, जहां पे बीजेपी प्रत्याशी आरती तिवारी और सपा प्रत्याशी अभय सिंह के बीच पथराव व गोलीबारी की खबर है और इस मामले में सपा प्रत्याशी अभय सिंह को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक महाराजगंज थाना इलाके के कबीरपुर चौराहे के पास दोनों पक्षों के समर्थकों की गाड़ियां आमने सामने आने के बाद विवाद शुरू हुआ। आपको बता दें कि खब्बू तिवारी खुद तो जेल में हैं, लेकिन उनकी पत्नी आरती तिवारी गोसाईगंज से चुनाव लड़ रही हैं। दूसरी तरफ से अभय सिंह है, जिनकी बाहुबली की इमेज है। दोनों की जब गाड़ियां आमने सामने आई, काफिला आमने सामने आया, इसी बीच में झड़प हो गई और झड़प के बाद गोली चली है, पथराव हुआ है। गिरफ्तारी के समय अभय सिंह ने कहा है कि उनके खिलाफ कोई साजिश हो रही है जिसके तहत गिरफ्तार किया गया। ये गिरफ्तारी सुबह चार से पाँच बजे के बीच में हुई है। घटना के बाद ही हिरासत में अभय सिंह को ले लिया गया था। अब उन्होंने कहा है कि मैं तो जेल जा रहा हूं, लिहाजा चुनाव लड़ने और जिम्मेदार जिताने की जिम्मेदारी समर्थकों पे और जनता पे आ गई है। भाजपा प्रत्याशी आरती तिवारी के पति और पूर्व भाजपा विधायक इंद्र प्रताप तिवारी उर्फ khabbu tiwari Ayodhya जेल में भ्रष्टाचार के एक मामले में पहले से ही बंद है। लिहाजा अयोध्या जिला कारागार में भी दोनों का कहीं टकराव न हो जाए, इसलिए अभय सिंह को दूसरे जेल में भेजने की तैयारी है। सपा के प्रत्याशी अभय सिंह का आरोप है कि बीजेपी समर्थकों ने उनके काफिले पे पत्थर बरसाए, फायरिंग की। उधर दूसरे पक्ष का आरोप है कि भाजपा प्रत्याशी आरती तिवारी के लिए प्रचार कर रहे विकास सिंह के काफिले पे गोलीबारी की थी और ये फायरिंग खुद अभय सिंह ने अपने हाथों से की थी। दोनों पक्ष एक दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहे हैं। हकीकत तो जांच के बाद ही पता चलेगा, लेकिन अभय सिंह फिलहाल गिरफ्तार कर लिए गए हैं और जेल भेजा जा रहा है। इस पे हमारी नज़र रहेगी, जैसे कोई अपडेट मिलेगा आपसे साझा करेंगे। रहिए न बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।